Guys welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे mango milkshake. Mango milkshake इस मौसम में बहुत सारे लोग पसंद करते हैं और इस मौसम में आम का सीज़न है, तो आम के सीज़न में हम लोग mango milkshake कैसे मिस कर सकते हैं, वो भी इतना इजी तरीके से जो आज मैं बनाऊंगी। तो आप अपने परिवारजनों को और सबके साथ इंजॉय कर सकते हैं इतना डिलीशियस टेम्पटिव mango milkshake. और इसको बनाने में कोई इतनी मेहनत नहीं लगी, बहुत ही इसी स्टेप में ये mango milkshake बन जाएंगे। तो हमें इस mango milkshake के लिए मात्र तीन Ingredient चाहिए। तो mango मैंने ऑलरेडी छील चुका है और ये मैंने आधा लीटर दूध लिया है जो मैंने बॉईल करके फ्रिज में रख लिया था और ये ठंडा हो गया था। तो ये अमूल का दूध है, आप कोई सा भी दूध ले सकते हैं जो आपको जान चाहिए। तो mango को हम लोग छोटे छोटे पीस में काट लेंगे जैसे कि जल्दी मिक्स हो जाए। और इसको मैं हैंड मिक्सर से मेतूँगी, मिक्सी से मैं इसको नहीं मेतूँगी क्योंकि मिक्सी में चूसे करने लगता है और हैंड मिक्सर से जल्दी बन जाता है। इसलिए मैं इसको छोटे छोटे पीस में काट रही हूँ जैसे कि अच्छे से प्रॉपरली मिक्स हो जाए। आप, आप चाहे अपने अनुसार इसमें शक्कर ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ चार टीस्पून शक्कर ऐड की है। आपको मीठा नहीं पसंद है तो आप शक्कर अवॉइड भी कर सकते हैं। तो आधा mango मैंने तो mango पीस से मैंने आधा आम पचा लिया था क्योंकि ये ऊपर सर्व के लिए बहुत अच्छा लगता है। तो इसको मैं छोटे छोटे पीस में काट लूँगी। तो ये मैंने कोई आम अलग से नहीं लिया, उस तो ही जो mango लिए थे मैंने उसको ही आधा बचा के उसके छोटे छोटे पीस काट लिए। और मैं हैंड मिक्सर से ये सब mango milkshake को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मैंने छोटे छोटे पीस में काटा है तो ये अच्छे से प्रॉपरली मिक्स हो गया है। तो इसको इतनी मेहनत भी नहीं लगी, कोई कीड़ा वीड़ा भी नहीं, जल्दी से मेल्ट हो गया, अच्छे से प्रॉपरली मिक्स हो गया। बस हमारे यहाँ mango milkshake तैयार है। आप देख सकते हैं कितना इसका कलर टेक्सचर कितना अच्छा है मात्र दो mango milkshake से। और आप देख सकते हैं एक लीटर दूध में से कितना mango shake मिल बन गया। So I hope you like this video.